आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन क्या है हमारे पास हमारे पास एक मास एम है जो कि ओसिलेट कर रहा है with a simple harmonic motion और जिसका फ्रीक्वेंसी कितना है वो है F equal to omega upon two pi के बराबर। और इसका जो ओसिलेट करेगा हमारा सिंपल harmonic motion में तो इसका amlitude कितना है वो कैपिटल ए के बराबर है। और कहाँ पे ओसिलेट कर रहा है, ये एक स्प्रिंग के साथ अटैच है ये मास और ओसिलेट कर रहा है, जिसका स्प्रिंग कांस्टेंट है के के बराबर। तो हमें बताना है चारों ऑप्शन में से कौन सा स्टेटमेंट हमारा सही होगा। अगर टोटल एनर्जी अगर हम देखें सिस्टम का, टोटल एनर्जी वो क्या होता है, half m omega square into A square होता है हमारा। और हमें ये पता होना चाहिए कि जो ओमेगा स्क्वायर होता है, ओमेगा स्क्वायर इक्वल टू होता है के अपॉन एम के बराबर होता है हमारा। Omega square equal to K upon M होता है। तो यहाँ से हम एम ओमेगा स्क्वायर को के के बराबर बोल पाएंगे और इस वैल्यू को हम अगर यहाँ सब्स्टिट्यूट कर देते हैं तो हमारा वो हो जाएगा energy, total energy of the system equal to, यानी कि potential energy plus kinetic energy, वो हो जाएगा हमारा हाफ के ए स्क्वायर के बराबर। ये हमारा हो जाएगा। तो पहला जो ऑप्शन है हमारा ये वाला, ये करेक्ट है, ये करेक्ट है हमारा। अब फ्रीक्वेंसी जो है हमारा एफ के हमारा ओमेगा अपॉन टू पाई के बराबर है और इस रिलेशन से हम क्या बोल सकते हैं, omega square equal to K upon M है। तो ओमेगा को हम रीअरेंज करके क्या, क्या लिख पाएंगे, ओमेगा को हम लिख पाएंगे root over K upon M, हम इसे लिख पाएंगे। तो अब हमारे पास क्योंकि फ्रीक्वेंसी कितना है, ओमेगा अपॉन टू पाई है, frequency equal to omega upon two pi है, तो इस ओमेगा का वैल्यू अगर यहाँ पुट कर देंगे तो ये हमारा बन जाएगा one by two pi root over K upon M के बराबर। तो ऑप्शन जो हमारा सेकंड वाला है ये भी हमारा करेक्ट हो जाएगा। थर्ड ऑप्शन अगर देखें तो maximum velocity occurs when x equal to zero होता है कि नहीं देखेंगे यहाँ पे। अगर डिस्प्लेसमेंट का इक्वेशन क्या होता है, वो एक्स इक्वल टू होता है हमारा ए साइन ओमेगा टी, ये होता है। अब वेलोसिटी अगर हमें चाहिए तो क्या करेंगे हम, वेलोसिटी इक्वल टू क्या हो जाएगा, डिस्प्लेसमेंट को डिफरेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तो हो जाएगा हमारा A omega cos omega T के बराबर। तो वी का जो मैक्सिमम वैल्यू क्या होगा वो हमारा होगा ए ओमेगा के बराबर। ए ओमेगा हमारा बराबर हमारा मैक्सिमम कब होगा, जब हमारा कोस ओमेगा टी का वैल्यू वन के बराबर हो जाएगा। Cos omega T equal to one होगा तो ओमेगा टी क्या होना चाहिए हमारा, ओमेगा टी हमारा होना चाहिए जीरो के बराबर, क्योंकि cos zero equal to one होता है। तो टाइम हमारा क्या हो गया, जीरो हो गया। टाइम जीरो हो गया तो अब टाइम जीरो को अगर यहाँ पे पुट कर देंगे तो एक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा हमारा, साइन जीरो जीरो हो जाएगा। तो zero multiplied by A X का वैल्यू जीरो आ गया हमारा, मतलब एट एक्स इक्वल टू जीरो हमारा मैक्सिमम ए ओमेगा आ रहा है। तो ऑप्शन थर्ड वाला भी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो फाइनली क्या बोलेंगे हम, all of the above are correct, ये हमारा फाइनली हो जाएगा।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।